क्या आप कभी कल्पना कर सकते हैं कि एक ही रात में आपका पूरा घर, आपकी पूरी जिंदगी मिट्टी में मिल जाए? Kosi नदी के किनारे रहने वाले हजारों लोग हर साल इसी खौफनाक हकीकत का सामना करते हैं। आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसे परिवार से जिसने इस नदी के क्रोध का सबसे भयानक रूप देखा है। मिलिए रमेश और उनके परिवार से, जिनका घर कुछ ही दिनों पहले Kosi नदी के विनाशकारी लहरों में तबाह हो गया। रमेश बताते हैं कि हम सो रहे थे कि अचानक जोर की आवाज़ आई। बाहर देखा तो Kosi की लहरें हमारे घरों को बहा के ले जा रही थी। सब कुछ खत्म हो गया। हमारे पास संभलने का भी वक्त नहीं था। रमेश का परिवार अकेला नहीं है। गढ़गांव में ऐसे सैकड़ों परिवार हैं जो हर साल इस त्रासदी का सामना करते हैं। Madhepura प्रखंड के गढ़गांव पंचायत की आबादी लगभग 10,000 है, जिसमें 11 गांव शामिल है। यहाँ की 50% आबादी तटबंधों के ऊपरी रहती है, क्योंकि उनके पास अपनी ज़मीन नहीं है और सरकार ने उनका पुनर्वास नहीं किया है। कुछ गांव में जाने का एकमात्र साधन नाव है। यहाँ सड़क की कनेक्टिविटी नहीं है और इस पंचायत में कहीं भी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र नहीं है। बच्चों की शिक्षा के लिए एक प्राथमिक विद्यालय है जो बाढ़ के समय बाढ़ में ही रहता है। कल्पना कीजिए, अगर किसी की तबीयत खराब हो या कोई गर्भवती महिला हो तो उनका क्या हाल होगा। आपको बता दें, local18 की टीम ने सूरज की पहली किरण के साथ अपनी यात्रा शुरू की। 2 घंटे में हम अपने पड़ाव पर पहुंचे। स्थानीय निवासी Mohammad Khurshid हमें नाव तक ले गए। नाव के इंतजार में कई लोग बैठे थे। एक नाव पर लगभग 30 लोग सवार हुए। स्थानीय लोगों ने हमें बताया कि Kosi हर साल तांडव मचाती है, घर तबाह करती है और जान माल का नुकसान होता है, लेकिन सुध लेने वाला कोई नहीं। Kosi के दूसरे किनारे पर पहुंचने पर पता चला कि लोग घर बना रहे हैं। मैंने पूछा क्यों? जवाब मिला, 15 दिनों पहले तक हम यहाँ से 3 किलोमीटर दूर रहते थे, लेकिन Kosi ने हमारे घरों को ज़मींदोज कर दिया। इस इलाके से bihar सरकार में 2 मंत्री हैं, एक शीला मंडल और दूसरी ऊर्जा मंत्री, जिनका घर ही Kosi के मुहाने पर है। बावजूद इसके यहाँ विकास का नामो निशान नहीं है। सवाल ये है कि Kosi प्रोजेक्ट पर करोड़ों खर्च करने वाली सरकार इनके लिए कुछ क्यों नहीं कर सकती? क्या इन्हें पुनर्वास करने की ज़रूरत नहीं है? हर साल ये लोग अपना आशियाना बदलते हैं। बुजुर्गों की आंख पथरा गई है, जवान घर बनाने में लगे हैं, बच्चों की आंखों में खाने की तड़प है और महिलाएं चूल्हा जलाने के लिए लकड़ियां ढूंढ रही हैं। क्या यही हमारा भारत है? local18 के लिए मधुबनी से गौरव झा की रिपोर्ट।